नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। चलिए खबरों की शुरुआत करेंगे बड़ी और अहम खबर के साथ। मेघालय के स्पोर्ट डिपार्टमेंट बीजेपी को पीए संगमा स्टेडियम में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली करने की इजाजत नहीं दी है और पीए संगमा स्टेडियम मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा के निर्वाचन क्षेत्र दक्षिण तुरा में ही है और स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने निर्माण कार्य का हवाला देते हुए इजाजत देने से इनकार किया है। और उधर बीजेपी ने इस पर नाराजगी जताते हुए आरोप लगाया है बीजेपी ने साफ तौर पर कि सत्ताधारी नेशनल पीपल्स पार्टी यानी कि एन पी पी, तृणमूल कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों के साथ मिलकर राज्य में बीजेपी की भगवा लहर को रोकने की कोशिश में जुटी है। और मेघालय में सत्ताईस फरवरी को मतदान होना है और इससे पहले पीएम मोदी चौबीस फरवरी को ही शिलोंग और इसके साथ ही तुरा में चुनाव प्रचार करने वाले थे। जिला निर्वाचन अधिकारी स्वापिन टेम्पटे ने कहा है कि साफ तौर पर कि स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने उन्हें कहा कि स्टेडियम में ही निर्माण कार्य चल रहा है और ऐसे में इतनी बड़ी सभा करना ठीक नहीं है। और इतना ही नहीं, डिपार्टमेंट का दावा है कि साइट पर ही कंस्ट्रक्शन संबंधी सामान भी रखा है और ये सुरक्षा संबंधी चिंता का विषय भी हो सकता है। और ऐसे में पीए संगमा स्टेडियम की जगह आलाटर्गे स्टेडियम के लेकर इसको बात कही गई है कि आलोटर्गे क्रिकेट स्टेडियम में रैली करने पर विचार भी किया जा रहा है। Delhi में Owaisi के घर पर बदमाशों ने रविवार यानी कि उन्नीस फरवरी देर शाम को पथराव कर दिया है और पथराव के बाद Owaisi के घर की खिड़कियां टूट गई हैं और इस घटना की पुष्टि delhi Police ने ही की है। बता दें आपको कि घर पर पथराव के बाद Owaisi ने ही पुलिस से संपर्क किया और घटना की जानकारी दी है। Owaisi ने आरोप लगाते हुए कहा है कि कुछ अज्ञात बदमाशों ने उनके Delhi में मौजूद आवास पर पथराव किया है और ये घटना अशोक रोड इलाके में शाम करीब साढ़े पाँच बजे हुई है। सूचना के बाद अतिरिक्त डी सी पी के नेतृत्व में ही delhi Police की एक टीम ने ही Owaisi के घर का दौरा किया और मौके से सबूत इकट्ठे किए हैं। उन्होंने कहा है कि मैं रात साढ़े ग्यारह बजे अपने आवास पर पहुंचा और लौटने पर मैंने देखा कि खिड़कियों के शीशे टूटे थे और चारों ओर पत्थर पड़े हुए थे। मेरे घर पर काम करने वाले शख्स ने बताया कि बदमाशों के एक समूह ने शाम करीब साढ़े पांच बजे निवास पर पत्थर फेंके हैं।
बिहार की राजधानी पटना में पार्किंग को लेकर शुरू हुए विवाद ने भयानक झगड़े का रूप ले लिया है, जिसके बाद पांच लोगों को गोली मार दी गई है और इस घटना में अब तक दो लोगों की मौत हो गई है। बताते चले आपको कि जबकि तीन की हालत गंभीर बताई जा रही है और पटना सिटी के जेठुली इलाके में पार्किंग को लेकर गोलीबारी होने के बाद गुस्साए लोगों ने आरोपी के घर और गाड़ियों में आग लगा दी और घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस को भी लोगों के गुस्से का सामना करना पड़ा और इसके साथ ही भीड़ ने पत्थरबाजी शुरू कर दी, जिसमें कई पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं और पुलिस ने इस मामले में अभी तक सात आरोपियों को गिरफ्तार किया है, लेकिन इलाके में स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। इलाके में भारी फोर्स के तैनाती की गई है और इस घटना में मारे गए लोगों के परिजनों ने बताया है कि जेठुली में ही उमेश राय नाम का एक दबंग व्यक्ति रहता है और जिसका काम लोगों को जमीन झड़प कर ही गलत तरीके गलत तरीके से ही पैसा कमाना है और इसके कई राजनीतिक पार्टियों से भी अच्छे संबंध हैं और उसी के पार्किंग से ही गाड़ी निकालने को लेकर झड़प हो गई। तो बता दें आपको कि मृतका के परिजनों का जहां पार्किंग स्थल है वहां पर उमेश राय अपने ट्रैक्टर से गिट्टी गिरा रहे थे और जिसके कारण पार्किंग स्थल का रास्ता ब्लॉक हो गया और गाड़ी निकालने को लेकर विवाद भी शुरू हो गया। देश की पहली रोटी बैंक ने ही तुर्की में आए भूकंप की आपदा में राहत पहुंचाने की पहल की है। बुलंदखंड में महोबा पहला जिला है जहां से तुर्की को आर्थिक और राहत सामग्री रोटी बैंक द्वारा भेजी गई है और पहली खेप में रोटी बैंक में शामिल सभी संप्रदाय के लोगों ने ही इकट्ठा होकर आम दिनचर्या में उपयोग होने वाली सामग्री सहित खाद्य सामग्री भेजी है। रोटी बैंक आम लोगों को भी आपदा के समय में मदद के लिए प्रेरित करने का काम कर रही है और भूखों को भरपेट भोजन उपलब्ध कराने वाली रोटी बैंक इस पहल की हर कोई सराहना कर रहा है और एक कार्यक्रम के माध्यम से इकट्ठा की गई सामग्री को आज delhi में ही तुर्की में दूतावास में भेजा जाएगा, जहां से उक्त राहत सामग्री तुर्की में भूकंप पीड़ितों तक पहुंचाई जाएगी।
जी, टर्की और सीरिया में जो भूकंप आया है, इसमें बहुत सारी आपदा आई है, इसमें मदद के लिए भेजा जा रहा है। और इसमें चावल भी है पाँच कुंटल और सौ कंबल है, कैप है, सैनिटरी पैड है सौ, और भी तरह तरह की इमदाद की जा रही है।
क्या क्या भेजा जा रहा है?
पच्चीस हजार रुपये कैश भी भेजा जा रहा है और आगे भी इस तरह की मदद जाएगी। ये हमारा वादा है कि हम लोग और भी इस तरह मदद करते रहेंगे, जब भी जहाँ जरूरत पड़ेगी इस तरह की मदद की जाएगी।
टर्की में जो दैवीय आपदा आई है उसमें इंडियन रोटी बैंक के द्वारा, महोबा के द्वारा भेजी जा रही है। वहाँ एम्बेसी में मुट्टन चचा की बात हुई है, तो ये वहाँ एम्बेसी जाएगी, एम्बेसी से टर्की जाएगी।
समाज को हम ये संदेश देते हैं कि सबसे पहले हम भारतीय और इंसान हैं। हम दूसरे के दिलों को दर्द को जाने, उनके दुखों को सहे, उनके आंसुओं को जिए। हमें मालूम होना चाहिए कि एक इंसान को जब विपता आती है तो वो किस तरह से यतीम और मिस्कीन हो जाता है, उसे किस किस चीज़ों की, तो उसके दर्द को जानेंगे तो हमारे अंदर मानवता पैदा होगी, दया पैदा होगी, और वो दया, वो मानवता, वो प्रेम हमसे वो काम स्वयं करा लेगा और स्वयं वो सामर्थ्य पैदा करेगा कि वो कार्य हो जाएगा।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। रक्तदान महादान इरफान खान समर्थन में, जिनका दस महीने का बच्चा निमोनिया से पीड़ित था और ब्लड न मिलने से मां बाप परेशान थे। सोशल मीडिया के जरिए आसरा एन जी ओ से संपर्क किया गया, जिसके बाद आसरा सोसाइटी ने तुरंत ही ब्लड की सहायता कराई गई, जिसमें दस महीने के बच्चे की जान बचाई गई है।
ये भाई बच्चा बीमार था, वहाँ एक महीना इसमें खून की ज़्यादा कमी आ गई थी। डॉक्टर साहब ने कहा खून का इंतजाम करो, अस्पताल में खून मिला नहीं है।
कहाँ पे भर्ती है बच्चा?
मेडिकल में भर्ती है महारानी लक्ष्मीबाई कॉलेज में।
अच्छा।
तो उधर बच्चा ज़्यादा दिक्कत थी, खून मिल नहीं रहा था कहीं, इधर भी नहीं कर दी थी। तो बंटी भैया का हमें पता पड़ा आसरा एन जी ओ की तरफ से, तो हमने इन्हें कॉल की तो भैया आए, हमारी मदद की, उन्होंने कोई पैसे वैसे नहीं लिए और हमारे साथ दो घंटे घूमे भाई ने खूब टाइम।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए News World India.